नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्तर मीलम शर्मा, इस वीडियो में हम दिसकस करेंगे की एंजोहिल दी टैबलेट का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है, एंजोहिल दी टैबलेट को कैसे लेना चाहिए और एंजोहिल दी टैबलेट की वज़से क्या साइड दखनी चाहिए, एंजोहिल दी टैबलेट का उप्योग शरीर में दर्थ होने पर और सूजन को कम करने के लिए एंजोहिल दी टैबलेट का उप्योग किया जाता है, यदि आपके शरीर पर कोई चोट लगने की वज़से सूजन आ गई है, तो एंजोहिल दी टैबलेट दर के साथ साथ सूजन को भी कम करती है और कोई चोट लगने पर घाव को जल्दी ठीक करने में मदद करती है एंजोहिल डी टैबलेट का उप्योग शरीर की मासपेशियों में दर्ध होने पर शरीर की हड्डियों वर शरीर के जोडों में दर्ध होने पर दातों में दर्ध होने पर कमर में दर्ध होने पर कान में दर्ध होने पर और गले में दर्ध होने पर आधी कंडिशन्स में एंजोहिल डी टैबलेट का उप्योग किया जाता है। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृप्या वीडियो को लाइक करना वा चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले। उल्ती आना, उल्ती आने का मन होना, त्वचा पर खुजली होना, त्वचा पर रैशेस होना, भूख कम होना, दस्त होना और लिवर एंजाइम बन सकते हैं। ज्यादा लंबे समय तक या ज्यादा डोज में एंजोहिल डी टैबलेट को लेने से किड्नी वर लिवर डैमेज हो सकती हैं। और शरीर में खून की कमी हो सकती है, एलर्जिक रियेक्शन किसी को भी और किसी भी दवा से हो सकता है। यदि आपको एंजोहिल डी टैबलेट को लेने के बाद सांस लेने में दिक्कत, मुह गले होठो या तवचा पर सूजन, तवचा पर खुजली, तवचा पर रैशेस या एंजोहिल डी टैबलेट को लेने के बाद एकदम से बुखार होता है। तो आपको तुरंथ ही डॉक्टर से परामर्ष लेना चाहिए, क्योंकि ये लक्षण allergic reaction के हो सकते हैं, और allergic reaction होने पर तुरंथ medical treatment की आवशक्ता होती है. अब हम डिसकस करेंगे कि एंजोहिल D tablet को कैसे लेना recommended होता है. एंजोहिल D tablet को खाना खाने के बाद लेना recommended होता है. आम तौर पर 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्टर एंजोहिल D tablet को दिन में 2 से लेकर 3 बार लेने की सलाह देते हैं. कुछ व्यक्तियों को डॉक्टर केवल दर्ध होने पर ही एंजोहिल D tablet को लेने की सलाह दे सकते हैं. एंजोहिल D tablet की डॉज उम्र शरीर के वजन और बीमारी की गमभिरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है. इसलिए आपको Enzohil D-Tablet को आपके डॉक्टर द्वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए। अब हम दिसकस करेंगे कि Enzohil D-Tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। पेट में अलसर होने पर, पेट या आंतों में ब्लीडिंग की समस्या होने पर, किड्मी, लिवर या दिल से संबंधित कोई गंभीर बीमारी होने पर Enzohil D-Tablet को लेना recommended नहीं होता है। इसलिए इन कंडिशन्स में डॉक्तर की सला के बिना Enzohil D-Tablet को नहीं लेना चाहिए। इन जोहिल D-Tablet के साथ शराप का सेवन नहीं करना चाहिए। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, और अगर आपका Enzohil D tablet से संबंधित कोई प्रश्ण है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं